Section 313 यानी 313 के अक्यूज्ड के स्टेटमेंट कोर्ट कौन सी स्टेज पर लेता है? 313 के जो बयान मुलजिम हैं ये कोर्ट कौन सी स्टेज पर लेता है उसको हम इस बोर्ड पर देख रहे हैं। देखिए ये हमने कोर्ट बनाया है, इस कोर्ट में एक मुकदमा चल रहा है, ये मजिस्ट्रेट का कोर्ट है। इस कोर्ट में एक वारंट केस का ट्रायल हो रहा है। Section 148, 323, 325 and oblique 149 IPC में कुछ अक्यूज्ड हैं, उनके खिलाफ ट्रायल चल रहा है। पुलिस ने चार्जशीट इस कोर्ट में पेश कर दी है। कोर्ट अब इसका कॉग्निजेंस लेता है ऑफेंस का। इसके बाद मुलजिमान के खिलाफ, अक्यूज्ड के खिलाफ वो चार्ज लगाएगा, चार्ज उनको सुनाएगा। इसके बाद प्रोसिक्यूशन एविडेंस यानी पीई होएगी। इसके बाद 313 के स्टेटमेंट कोर्ट लेगा। अक्यूज्ड के ये स्टेटमेंट होते हैं। इसके बाद डिफेंस एविडेंस होती है, फिर फाइनल आर्ग्यूमेंट सुनेंगे और इसके बाद जजमेंट होगा। तो ये इसका इस तरह आप ये देख पा रहे हैं कि इसमें स्टेज कहाँ आ रही है। इस प्रोसिक्यूशन एविडेंस के बाद धारा 313 यानी 313 के हम अक्यूज्ड के स्टेटमेंट ले रहे हैं। तो ये स्टेज आपको इसमें समझ में आ गई होगी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं rekha rathore और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं section 313 को। पिछले वीडियो में हमने सेक्शन 319, 320, 321 इन सबको पढ़ा और ये जो 313 का ये जो सेक्शन है 313, इसका कोर्ट इम्पोर्टेंस बहुत है। प्रैक्टिकल वे में ये कोर्स में बहुत काम आता है। तो आज इसकी इम्पोर्टेंस को देखते हुए इस सेक्शन को हम पूरा पढ़ेंगे। इसको तीन चार पार्ट में करके आज हम पढ़ने जा रहे हैं। पहले हम इसका प्रैक्टिकल देखेंगे। प्रैक्टिकल कैसे देखेंगे कि हम ये जानेंगे कि कोर्ट में ये किस स्टेज पर लिया जाता है अक्यूज्ड का स्टेटमेंट। फिर इसको सेक्शन को पढ़ेंगे कि सेक्शन क्या कहता है और इसके बाद इसके कंसेप्ट को समझेंगे, क्यों ये सेक्शन इस crpc के अंदर ऐड किया गया है, और फिर इसका स्कोप एंड अप्लीकेबिलिटी को हम जानेंगे कि माननीय सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में क्या कहता है। तो आज का वीडियो इन्हीं चार पांच बिंदुओं के इर्द गिर्द घूमेगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको प्रैक्टिकल बताया है कि जो इसका हम एक एक ये जो वारंट केस है ये एक मजिस्ट्रेट कोर्ट में चल रहा है और हम देख रहे हैं कि कोर्ट के अंदर क्या स्टेज इसमें हो सकती है, कब कोर्ट में ये अप्लाई होगा section 313।
तो सबसे पहले जो ही कोर्ट में कोई चार्जशीट आती है तो कोर्ट उस चार्जशीट में ऑफेंस का कॉग्निजेंस ले लेता है। कॉग्निजेंस लेने के बाद जो अगली स्टेज होती है वो चार्ज लगाने की होती है कि अक्यूज्ड को चार्ज इसमें सुनाया जाता है। चार्ज सुनाने के बाद प्रोसिक्यूशन को मौका दिया जाता है, अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि वो अब अपने एविडेंस को कोर्ट के सामने पेश करे कि किन एविडेंस के माध्यम से वो इन मुलजिमान के खिलाफ अपने इन आरोपों को साबित करेगा और क्या मटेरियल पुलिस ने यहाँ इकट्ठा किया है जो प्रोसिक्यूशन एविडेंस कोर्ट में पेश करने जा रहा है। और प्रोसिक्यूशन एविडेंस पेश करने के बाद कोर्ट ये section 313 के स्टेटमेंट लेता है। तो ये पूरा जो आउटलाइन है इस केस की, ये मैंने आपको बता दी है, आपको समझ में आई होगी कि कहाँ ये section 313 हमारे यहाँ काम आ रहा है। तो अब ये हमने इसका प्रैक्टिकल देख लिया, अब हम इसकी थ्योरी पढ़ेंगे कि ये जो हमारा section 313 है ये कहता क्या है। ये जो section 313 है, ये इसका जो हेड नोट है वो कह रहा है अभियुक्त की परीक्षा करने की शक्ति, यानी ये कोर्ट को इस सेक्शन के माध्यम से ये पावर दी गई है कि कोर्ट अभियुक्त की परीक्षा कर सकता है, अक्यूज्ड का एग्जामिनेशन कर सकता है। और ये जो क्वेश्चन है, ये जो सेक्शन है 313, ये जितनी कोर्ट्स में Practical Aspect से समझना जरूरी है, क्योंकि रात दिन ये कोर्ट्स में काम आती है। हर मुकदमे में धारा 313 CrpC में अक्यूज्ड के स्टेटमेंट लिए जाते हैं। उसी तरह ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है और मध्य प्रदेश एडीजे 2014 के एग्जाम में इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसी तरह एमपी सीजे के एग्जाम में 2012 का जो एग्जाम है उसमें भी इस बारे में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये जो कोर्ट के साथ साथ ये आप लोग जो स्टूडेंट्स हैं, जो RHJS वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, अदर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी इस सेक्शन को समझना बहुत जरूरी है। अब जब हम सेक्शन को समझ लेते हैं तो उसके पीछे का और कंसेप्ट जब उसको उसका हम समझते हैं तो ये सेक्शन हमको याद होने में दिक्कत नहीं होती, क्योंकि अदरवाइज तो अगर हम सेक्शन को रटेंगे तो फिर ये याद नहीं होता और हमें ये पता नहीं चलता कि कोर्ट में इसको कैसे यूज किया जाता है। तो इसलिए ये मैंने पूरा आपको बोर्ड पर ये डायग्राम बना के समझाया है और इससे आपको ये समझ में आ गया होगा कि कहाँ ये section 313 Practical जब केस लड़ा जाता है तब ये पिक्चर में आती है। तो ये जो सब सेक्शन, ये जो सेक्शन है 313, इसके पाँच सब सेक्शन हैं, ठीक है। पाँच सब सेक्शंस में इस सेक्शन को बांटा गया है। जो पहला सब सेक्शन है वो ये कहता है प्रत्येक जाँच या विचारण में, एक तो आप अपने बेयर एक्ट खोल लीजिए। तो बेयर एक्ट जब आप खोल रहे हैं, क्योंकि मैं आपको बेयर एक्ट से समझा रही हूँ, अपन वर्ड टू वर्ड इसमें समझ रहे हैं, मैं आपको ये भी बताऊँगी, पिन पॉइंट कर दूँगी कि इसमें कौन सा पॉइंट जो है, कौन सा शब्द है वो इसमें इम्पॉर्टेंट है, तो आप उसको अंडरलाइन भी कर पाएँगे। तो आप अपने बेयर एक्ट खोल लीजिए ताकि आपको समझने में आसानी रहे। अभी आप अगर इसको सुनते सुनते बेयर एक्ट को नहीं खोल पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आप ये जो वीडियो देख रहे हैं ये ज़रूर नहीं कि आप एक बार ही देखें। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप इसको दो तीन बार देखिए। एक बार आप कैजुअल वे में इसको सुन लीजिए और जब आप दोबारा देखें या तिबारा देखें तो आप इसको बेयर एक्ट के साथ ज़रूर देखें, ताकि क्या है कि जहाँ जहाँ मैंने बेयर एक्ट की लैंग्वेज आपको समझाई है तो वो आपके आसानी से फिर समझ में आ जाएगी। तो ये बेयर एक्ट आपने खोल लिया होगा। अब अपन चलते हैं इसके सब सेक्शन वन पर। ये कहता है प्रत्येक जाँच या विचारण में, जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं पहले मैं उनके लिए पढ़ रही हूँ, फिर इंग्लिश में बता दूँगी, या जो इतना तो आप लोग इंग्लिश वाले हिंदी वाले थोड़ा मिक्सअप करके अपन पढ़ लेते हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट्स की ये डिमांड रहती है मैडम हिंदी में पढ़ाइए, कई स्टूडेंट ये कहते हैं मैडम इंग्लिश में पढ़ाइए, <laughs> तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, लेकिन मैं थोड़ा सा मिक्स लैंग्वेज को यूज़ कर रही हूँ और मुझे होप कि आप इसको समझ पा रहे होंगे। तो प्रत्येक जाँच या विचारण में, यानी इंक्वायरी एंड ट्रायल, दो शब्द यहाँ यूज किए गए हैं। इस प्रयोजन से कि अभियुक्त अपने विरुद्ध साक्ष्य में प्रकट होने वाली किन्हीं परिस्थितियों का स्वयं स्पष्टीकरण कर सके। जब हम ये देखिए, जब हम ये प्रोसिक्यूशन एविडेंस ले रहे हैं तो प्रोसिक्यूशन एविडेंस के दौरान जो प्रोसिक्यूशन है, जो अभियोजन पक्ष है, वो मुलजिम के खिलाफ एविडेंस पेश करता है। अब उस एविडेंस में वो कई मतलब गवाहों के मौखिक बयान भी होते हैं, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी होती है, और कई जो परिस्थितियाँ हैं केस की वो भी कोर्ट के सामने आती हैं कि किन परिस्थितियों में ये अपराध हुआ है। तो जो जो भी अगेंस्ट जो एविडेंस है, वो चाहे परिस्थिति के रूप में हो, वो चाहे ओरल एविडेंस हो, चाहे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हो, ये तीनों तरह की एविडेंस जब किसी अक्यूज्ड के खिलाफ आती है इस प्रोसिक्यूशन एविडेंस में, तो इस बयान मुलजिम का, इस 313 के जो स्टेटमेंट है, इनका उद्देश्य यही है कि ये सारे के सारे उसके सामने रखे जाएँगे और फिर उससे सवाल पूछे जाएँगे, और इस सवालों से उसको ये मौका मिलता है कि वो इन परिस्थितियों को, ये जो स्टेटमेंट प्रोसिक्यूशन एविडेंस के रूप में साक्ष्य उसके खिलाफ आई है, इनका वो स्पष्टीकरण दे सकता है। तो धारा को पढ़ते पढ़ते थोड़ा सा हम इसके पीछे का कंसेप्ट भी साथ साथ ही ले लेते हैं कि जो मूलभूत जो हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन का सिद्धांत है ओडी अल्ट्रम पैट्रम, यानी नो पर्सन लेफ्ट अनहर्ड, किसी भी व्यक्ति को अनसुना नहीं छोड़ा जाएगा, यानी प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक मुलजिम को उसके खिलाफ कार्रवाई करने से पहले उसको सुनवाई का अधिकार दिया जाएगा। तो जो राइट ऑफ हियरिंग है वो कॉन्स्टिट्यूशन का फंडामेंटल राइट है और वो नेचुरल जस्टिस का मेन सिद्धांत है। आप भले ही एडमिनिस्ट्रेटिव law पढ़ें, कॉन्स्टिट्यूशनल law पढ़ें या अन्य दूसरे law पढ़ें, आप देखेंगे कि ये नेचुरल जस्टिस का जो सिद्धांत है ये हर कानून में समाया हुआ है। तो ये जो नेचुरल जस्टिस का सिद्धांत है ये हर कानून में समाया हुआ है और इसी के आधार पर ये जो section 313 है ये इस हमारे CRPC से में समाहित की गई है, इंक्लूड की गई है कि हम यहाँ मुलजिम को ये राइट देना चाहते हैं कि वो अपने खिलाफ जो भी परिस्थितियाँ आई हैं, अपने खिलाफ जो भी एविडेंस आई है उसको वो एक्सप्लेन उसको कर सके। ठीक है, तो चलिए ये कंसेप्ट को हम थोड़ी देर बाद देखेंगे, अभी इसलिए ये धारा हम पढ़ रहे थे। तो इसमें ये बात कही गई है कि प्रत्येक जांच या विचारण में, तो एक तो जो स्टेज है वो इस पहले ही सब, जो ये सब सेक्शन है इसमें क्लियर हो रही है कि किस स्टेज पर ये जो बयान है ये लिए जा सकते हैं। तो एक तो जांच या इंक्वायरी, जांच या इंक्वायरी या ट्रायल। तो ट्रायल तो चार्ज के बाद शुरू होती है, तो प्रोसिक्यूशन एविडेंस और स्टेटमेंट डी ये सब इसका ट्रायल का हिस्सा है। और चार्ज से पहले और कॉग्निजेंस के बीच में ये जो प्रक्रिया हो रही है ये इसको हम इंक्वायरी कहेंगे। तो इस इंक्वायरी के दौरान भी कोई भी मजिस्ट्रेट, कोई भी कोर्ट जो है मुलजिम के स्टेटमेंट धारा 313 के स्टेटमेंट ले सकती है, लेकिन वो केवल डिस्क्रिशनरी है, वो कोर्ट की मंशा है। कोर्ट उस मुलजिम को बिना चेतावनी दिए कोई भी क्वेश्चन पूछ सकती है। लेकिन यहाँ जो है ये प्रोसिक्यूशन एविडेंस के बाद में, ये हम अलग-अलग अभी case law भी देखेंगे, उनमें ये स्थापित किया गया है, उसमें ये सेटल्ड किया गया है कि यहाँ ये जो प्रोसिक्यूशन एविडेंस के बाद हम स्टेटमेंट लेंगे ये मैंडेटरी है। ठीक है, तो यहाँ स्टेज आपको क्लियर हो गई होगी कि चार्ज के पहले भी यानी इंक्वायरी की स्टेज पर भी कोर्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन वो डिस्क्रिशनरी पावर है। ठीक है, और दूसरा यहाँ ये मैंडेटरी है। तो दो स्टेज हमारे को समझ में आ गई, जांच और विचारण, इंक्वायरी और ट्रायल। इस प्रयोजन से कि अभियुक्त अपने विरुद्ध साक्ष्य में प्रकट होने वाली किन्हीं परिस्थितियों का स्वयं स्पष्टीकरण कर सके। उसके सामने परिस्थितियां रखी जाएंगी कि जो जो एविडेंस उसके सामने आ रही है, तो अभियुक्त को एक अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि वो अपने विरुद्ध जो परिस्थितियां आ रही हैं, अपने विरुद्ध जो एविडेंस आ रही है, उनको वो एक्सप्लेन कर सके। अब इस सबसेक्शन को दो भागों में बांटा गया है। किसी प्रक्रम में अभियुक्त को पहले से चेतावनी दिए बिना उससे ऐसे प्रश्न कर सकता है जो न्यायालय आवश्यक समझे।
किसी भी प्रक्रम पर। इंग्लिश में देख लेते हैं, मे, मे शब्द यूज हुआ है। आप अपने बेयर एक्ट में इस मे शब्द को और इसमें नीचे अंडरलाइन कर लीजिए, मे शब्द यूज हुआ है at any stage. At any stage का मतलब है कि यहाँ कॉग्निजेंस से लेकर और निर्णय सुनाए जाने तक कोई सी भी स्टेज इसमें हो सकती है। इस स्टेज में कोई भी, अ, जो न्यायाधीश है, कोर्ट है, वो इस अभियुक्त से सवाल पूछ सकती है। तो यही ये इस जो पॉइंट नंबर ए है इसमें क्लियर किया गया है, may at any stage without previously warning the accused. उसको पहले कोई चेतावनी देने की जरूरत नहीं है और उससे डायरेक्ट सवाल पूछे जा सकते हैं। ठीक है, अ, put such questions to him as the court considers necessary. ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं जो कोर्ट को आवश्यक लगते हैं, नेसेसरी लगते हैं, जो कोर्ट उनको कंसीडर करती है कि ये नेसेसरी क्वेश्चन है। जैसे हमारे यहाँ कोर्ट्स में हम देखते हैं कि जो ही, अ, पीसी के लिए यानी पुलिस रिमांड के लिए, पुलिस कस्टडी के लिए कोई अक्यूज्ड पुलिस लेकर आती है या जुडिशियल कस्टडी के लेकर, अ, के लिए लेकर आती है, तो उस वक्त ही हम लोग उससे सवाल पूछ लेते हैं। उस वक्त अक्यूज्ड जो है वो बिल्कुल नया नया होता है, उसमें झूठ बोलने की इतनी प्रवृत्ति नहीं होती, वो बिल्कुल सच बात कोर्ट के सामने बोलता है। क्योंकि जब वो जेल में चला जाएगा, बहुत सारे जो दूसरे क्रिमिनल्स हैं उनसे मिल लेगा, लीगल एडवाइस ले लेगा, तब वो अपने केस की बुनियाद झूठ पर खड़ा करना शुरू कर देगा। उसको बहुत सारी लीगल एडवाइस मिल जाएँगी अलग-अलग तरह के लोगों से, तो वो उसको यही कहेंगे कि तेरे को डिफेंस में क्या बातें कहनी है, कैसे अपना बचाव करना है, और फिर वो झूठ वहाँ से शुरू हो जाता है। लेकिन न्यायाधीश भी इस प्रवृत्ति को जानते हैं और जो समझदार जज होता है वो प्रोसिक्यू-, उस अक्यूज से, अ, जुडिशियल कस्टडी में जब वो उसके सामने आता है और चार्ज के दौरान जब उसको चार्ज सुनाया जाता है या चार्ज से पहले जब वो कॉग्निजेंस के वक्त उसके सामने होता है या और भी पहले, तो उससे सवाल पूछने स्टार्ट कर देते हैं। उससे कोर्ट को अभियुक्त का वो पक्ष जानने का मौका मिल जाता है जो उसकी डिफेंस में नहीं आता। क्योंकि देखिए डिफेंस तो सोच समझ कर बनाई जाती है कोर्ट के सामने और उसमें बहुत सारा झूठ का भी पुलिंदा होता है, ठीक है। लेकिन जब अक्यूज बिल्कुल, अ, बिना लीगल एडवाइस के बिल्कुल पुलिस उसको पकड़ कर लाती है, तब वो किसी के प्रभाव में नहीं होता है, वो बिल्कुल सच बात कोर्ट को बताता है। तो ऐसी स्थिति में कोर्ट को उससे बहुत हेल्प मिलती है कि वास्तव में घटना क्या हुई होगी, ठीक है। तो ये जो है ये, अ, कई बार कोर्ट इसको अपनी ऑर्डर शीट्स में भी लिख देता है कि इससे ये सवाल पूछा गया, लेकिन जनरली, अ, इसको रिकॉर्ड पर नहीं लिया जाता है, तो वो केवल पू-, जनरल उसको मौखिक पूछताछ ही करते हैं। बस, अ, जज को ये पता होना चाहिए कि इस व्यक्ति ने ऑफेंस किया है या नहीं किया है या क्या सिचुएशन है। अ, हालांकि उसको जजेस कहीं काम में नहीं लेते हैं, क्योंकि जो एविडेंस कोजेंट और एविडेंस स्ट्रॉन्ग एविडेंस कोर्ट के सामने आती है, कोर्ट उसी पर अपना निर्णय सुनाता है। लेकिन फिर भी पार्टी से, दोनों पक्षकारों से, विक्टिम से, उससे बिना किसी लीगल एडवाइस के जब वो बिल्कुल उन्होंने अपराध किया होता है, दोनों कोर्ट के सामने आते हैं, तो पूछना न्यायाधीश का कर्तव्य भी बन जाता है, क्योंकि न्यायाधीश को डमी व्यक्ति नहीं है कि केवल प्रोसिक्यूशन ने अपनी एविडेंस पेश कर दी और डिफेंस ने अपनी पेश कर दी। अगर सिर्फ यहाँ तक ही मामला सीमित रहा तो हो सकता है कोर्ट रियल जस्टिस ना कर पाए। तो पक्षकारों को सुनना बहुत जरूरी होता है। तो इसलिए यहाँ इसमें ये प्रोविजन भी कोर्ट के सामने किया गया है इस section 313 के ये सबसेक्शन 1 के पॉइंट नंबर ए में कि कोर्ट ऐसे सवाल उनसे कर सकता है। दूसरा जो पॉइंट है वो है shall after the witness for the prosecution have been examined and before he is called on his for defence question him generally on the case. अब यहाँ ये देखिए कि ये जो शैल शब्द यूज हुआ है, इस बी पार्ट में शैल शब्द यूज हुआ है और साथ में ये कहा है कि after recording the evidence, after the witnesses for the prosecution, जब ये प्रोसिक्यूशन के विटनेस हो जाते हैं तब ये देखिए मैंने यहाँ एक स्टेज यहाँ लिखी है धारा 313 की, यहाँ ये मैंडेटरी स्टेज है क्योंकि इसमें शैल शब्द यूज हुआ है। आप ए पार्ट में देखेंगे मे शब्द यूज हुआ था और इस बी पार्ट में देखेंगे शैल शब्द यूज हुआ था। इसका मतलब ये है कि और कहीं किसी भी स्टेज पर अगर न्यायाधीश उससे क्वेश्चन पूछते हैं तो वो मैंडेटरी नहीं है, वो डिस्क्रिशनरी है। कोर्ट को नेसेसरी लगता है तो पूछने चाहिए, अगर नहीं लगता तो नहीं पूछ, कोर्ट नहीं पूछता, लेकिन यहाँ तो वो मैंडेटरी है, तो इसलिए ये हमने इसकी स्टेज में इसको कैलकुलेट कर लिया। ठीक है, समझ में आ गई धारा? चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोवाइडेड दैट, अब इसमें एक प्रोवाइडेड दिया हुआ है, provided that in a summon case where the court has dispensed with the personal attendance of the accused. अब यहाँ समन केस को भी आप अंडरलाइन कर लीजिए क्योंकि छोटे केस में ये सुविधा अक्यूज्ड को दी गई है, डिस्पेंस विद कर देता है कोर्ट, उसकी हाजिरी माफी कर देता है कि ठीक है आप अपने एडवोकेट के जरिए अपीयर होते रहे, आपको पर्सनली कोर्ट में आने की आवश्यकता नहीं है। तो ऐसी स्थिति में कई बार कोर्ट के सामने ये स्थिति आती है समन केसेस में कि फिर वो एप्लीकेशन कोर्ट के सामने लगा देते हैं कि बयान मुलजिम इसमें ना लिए जाए। और यहाँ तो कोर्ट को ये पावर दी गई है कि जहां कोर्ट ने उसकी पर्सनल अटेंडेंस को डिस्पेंस विद कर रखा है, उसकी हाजिरी माफी कर रखी है, इस बात का उसको एक लाभ दे रखा है कि ठीक है आपको कोर्ट में आने की जरूरत नहीं है और आप अपने एडवोकेट के माध्यम से उपस्थित होते रहिए, तो ऐसी स्थिति में फिर वो जो है उसको समन केस में कोर्ट उसके बयान मुलजिम लेने से भी डिस्पेंस विद कर सकता है, यानी फिर कोई जरूरी नहीं है। It may also dispense with his examination under clause B. तो ये जो स्टेज है हमारी, ये जो प्रोसिक्यूशन एविडेंस की, इस स्टेज को भी वो डिस्पेंस विद कर सकता है, इसको गिव गिव अप कर सकता है, मना कर सकता है कि ठीक है, लेने की, की आवश्यकता नहीं है। अगर वो हाजिरी माफी उसकी कर रखी है, उसको हाजिर कोर्ट में वो नहीं हो रहा है और वो हाजिरी माफी उसकी कोर्ट ने स्वीकार कर रखी है। देखिए, कई बार हाजिरी माफिया भी हमारे यहाँ दो तरह की आती है। एक तो जो हाजिरी माफी की एप्लीकेशन है, यानी डिस्पेंस विद की जो एप्लीकेशन है, ये कोर्ट में आती है प्रत्येक पेशी के लिए, ठीक है। इसमें तो एडवोकेट लगाते हैं कि आज मुलजिम को कोई काम हो गया, वो कहीं गांव वगैरह चला गया, उसके रिश्तेदारी में कोई शादी थी या मौत हो गई, या कुछ को आकस्मिक कोई और कारण हो गया, या उसके घर में कोई ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो गई वो नहीं आ सकता, या कहीं कई बार बाढ़ आ जाती है, बाढ़ आ गई वो निकल नहीं पाया, कई बार सूखा पड़ गया, कई सारी परिस्थिति आती है, ठीक है, तो वो नहीं आ पाता, तो वो उस पेशी के लिए, केवल उस पर्टिकुलर पेशी के लिए हाजिरी माफी कोर्ट में देते हैं, अपनी जो अटेंडेंस है, पर्सनल अपीयरेंस है, उसको डिस्पेंस विद कराना चाहते हैं और ये कहते हैं कि हम उस अक्यूज की तरफ से कोर्ट में हाजिर हैं। तो वहां कोर्ट उसकी जो पर्सनल अपीयरेंस है उसको डिस्पेंस विद कर देता है, उसकी हाजिरी माफी स्वीकार कर लेता है। एक तो ये हाजिरी माफी होगी, एक होती है परमानेंट हाजिरी माफी। इसमें क्या होता है, एप्लीकेशन जो लगती है वो उसमें एडवोकेट्स जो पक्षकार है उनके एडवोकेट्स ये प्रार्थना करते हैं कि उनकी स्थायी हाजिरी माफी माफ कर दी जाए, यानी और यानी उनको कोर्ट में आने की जरूरत ना रहे और उनके एडवोकेट ही कोर्ट में आते रहेंगे। तो ऐसा जैसे फोर नाइन नाइन्टी एट वाले जो मुकदमे हैं, चार सौ अठानवे ए वाले, उसमें कई बार, आजकल तो फिर भी कम हो रहा है, पहले आज से दस पंद्रह साल पहले पूरे पूरे जो ससुराल के लोग थे उनको मुलजिम बना लिया जाता था। इवन तो जो माइनर नंदे हैं, छोटी छोटी पंद्रह साल की, दस साल की, वो भी मुलजिम बन जाती थी। तो अब वो लड़कियां हैं, हमारा सामाजिक परिवेश ऐसा है, कोर्ट में चक्कर लगाती हुई अच्छी नहीं लगती, समाज में समाज भी उसको बुरा मानता है, तो फिर एडवोकेट्स जो है या फिर बूढ़े माँ बाप हैं वो भी नहीं आ पाते हर पेशी पर। मान लो किसी परिवार में दस जने हैं, दस मुलजिम हैं, तो दस के दस कोर्ट में चक्कर लगाएंगे तो उन पर कितना तो आर्थिक भार आएगा, उनका सारा कामकाज ठप हो जाएगा। तो फिर एडवोकेट्स ऐसी स्थिति में जो छोटी छोटी लड़कियां हैं या बूढ़े माँ बाप हैं उनकी हाजिरी माफ़ी परमानेंट करने के लिए लगा देते थे कि भाई इसमें ये जो अक्यूज्ड है, मेन मुलजिम जो पति है, वो आता रहेगा हर पेशी पर और इन लोगों की परमानेंट हाजिरी माफ़ी कर दी जाए, मतलब कि डिसीजन तक इनकी हाजिरी माफ़ी कर दी जाए।
तो कोर्ट उनमें ऐसा करते थे कि जब कोर्ट को जरूरत होगी, जैसे चार्ज की स्टेज पर कोर्ट को जरूरत पड़ती है, चार्ज सुनाया जाता है, या अगर जो समन केस है तो सब्सटेंस आरोप सारांश सुनाते हैं तो उस वक्त जरूरत पड़ती है, और धारा 313 के स्टेटमेंट लेते हैं तब कोर्ट को जरूरत पड़ती है। तो जनरली कोर्ट ऑर्डर उसमें ये करते हैं कि भाई ठीक है, ये जो दो स्टेज हैं इन पर इनको बुलवा लिया जाएगा और तब तक के लिए इनकी हाजिरी माफी इनकी जाती है, स्वीकार की जाती है, या इंग्लिश में बोलो तो डिस्पेंस विद की जाती है, तो ये कर देते थे। ठीक है, तो अब कई बार जैसे छोटा केस है, समन केस है, तो वहां फिर एडवोकेट ये लिख देते थे कि इसमें चूंकि हाजिरी माफी परमानेंट पहले से ही डिस्पेंस विद है तो उसको यहाँ ना बुलाया जाए। ठीक है, तो ये जो एप्लीकेशन है फिर कोर्ट को अगर उचित लगता है कि ठीक है तो फिर वो कोर्ट उसको डिस्पेंस विद कर सकता है। इसमें भी जो शब्द है वो है मे, यानी ये कोर्ट का डिस्क्रिप्शन है मे शब्द यूज होने से कि कोर्ट चाहे तो कर सकता है, ना करना चाहे तो ना करे। ठीक है, तो ये परिस्थिति पर डिपेंड करता है। अब जो दूसरा पॉइंट है कि no oath shall be administered to the accused when he is examined under section 1। यानी अगर ये 313 के स्टेटमेंट हो रहे हैं या इस कॉग्निजेंस के बाद या चार्ज से पहले इंक्वायरी की स्टेज पर कोर्ट कोई क्वेश्चन पूछ रहा है 313 में अक्यूज्ड से, तो क्या मुलजिम को ओथ दिलाएगा, क्या उसको शपथ दिलाएगा? ठीक है, आप जानते हैं ना विटनेस को शपथ दिलाते हैं कोर्ट में, मैं ईश्वर की सौगंध लेकर, ईश्वर की शपथ लेकर कहता हूँ, जो कहूँगा सच कहूँगा, सच के सिवाय कुछ नहीं कहूँगा, ऐसी शपथ लेकर उनके बयान करवाते हैं। तो यहाँ इस तरह है कि ओथ का जो प्रोविजन है वो अक्यूज्ड के लिए नहीं है। तो अक्यूज्ड को ये धारा खुद ही, धारा 313 का ये जो दो पॉइंट है, ये जो दो सबसेक्शन है, ये कहता है कि उसको ओथ दिलाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तीसरा पॉइंट है the accused shall not render himself liable to punishment by refusing to answer such questions or by giving false answers to them. यानी अब जब उसको ओथ नहीं दिला रहे तो कोर्ट तो उसको पूरी आज़ादी दे, दे दी गई है कि वो झूठ बोल सकता है, वो जो भी जवाब देगा, एक तो उसको वो किसी भी पनिशमेंट का भागी नहीं होगा, उसको किसी भी तरह का जवाब आने पर उसको उस बात के लिए पनिशमेंट नहीं दिया जाएगा, और वो कोई भी जो क्वेश्चन है उसका फॉल्स आंसर दे सकता है। ठीक है, तो ये ये धारा कहती है, इसीलिए ओथ नहीं दिलाई जाती। ठीक है, क्योंकि यहाँ मुलजिम को बिल्कुल खुला छोड़ा गया है कि वो किस रूप में भी चाहे अपनी बात को कोर्ट के सामने एक्सप्लेन कर सकता है। तो फिर वो जब उसको ऑथ नहीं दिलाई जा रही, जब उसको ये डर उसमें से हटा दिया कि तुम झूठी बात भी कह सकते हो और तुम्हें कोई पनिशमेंट भी नहीं दिया जाएगा, तो फिर उसको ये बातें इस बात को इंगित करती हैं कि हम मुलजिम को विश्वास दिलाना चाहते हैं कि वो पूरी तरह से अपनी बात कहने के लिए सुरक्षित है। अदरवाइज तो देखिए, भारत इतने सारे अनपढ़ लोगों का देश है, न्याय व्यवस्था जो है महँगी है और हर व्यक्ति को कानून का ज्ञान नहीं है, तो उनको ये भय बना रहे कि कहीं मैं कुछ बोल दूं और कोर्ट को लगे कि मैं झूठी बात बोल रहा हूं तो फिर मेरे को ये तो केस चल ही रहा है, एक और केस दर्ज हो जाए तो मैं तो कुछ बोलूंगा ही नहीं, मैं तो चुप ही रहता हूँ। ठीक है, तो ये अक्यूज्ड को डर सता सकता है। तो इसीलिए ये सेफगार्ड दिया गया है कि तुम जो कहोगे हम पूरी बात सुनेंगे और इस बात के लिए तुम्हें कोई रूप किसी भी रूप में दंडित नहीं किया जाएगा, तुम अपनी बात बिल्कुल सुरक्षित और बिल्कुल ओपन वे में कहो। ठीक है, तो ये जो है इसलिए ये प्रोविजन किया गया है। अब नेक्स्ट ये तो हमारा तीन नंबर सबसेक्शन हो गया। अब चार नंबर सबसेक्शन देखिए, हिंदी में आ, मैं इसको बताना आपको भूल गई, हिंदी में भी बता देती हूँ, वैसे समझ में आ गया होगा। अब चौथा पॉइंट हम हिंदी में पढ़ लेते हैं। अभियुक्त द्वारा दिए गए प्रश्नों, दिए गए उत्तरों पर उस जांच या विचारण में विचार किया जा सकता है। यानी यहाँ जो इस 313 की स्टेज पर इस यहाँ जो अक्यूज्ड स्टेटमेंट दे रहा है तो कोर्ट उन बातों पर विचार करेगा, जब डिसीजन सुनाएगा तो विचार करेगा उस पर। और किसी अन्य ऐसे अपराध की जिसका उसके द्वारा किया जाना दर्शाने की उन उत्तरों की प्रवृत्ति हो, किसी अन्य जांच या विचारण में ऐसे उत्तरों को उसके पक्ष में या उसके विरुद्ध साक्ष्य के तौर पर रखा जा सकता है। यानी ये जो उत्तर वो यहाँ दे रहा है वो उस मामले में तो यूज नहीं होंगे, लेकिन ये धारा ये कहती है कि किसी अन्य ऐसे अपराध की जिसका उसके द्वारा किया जाना दर्शाने की उन उत्तरों की प्रवृत्ति हो, वो जो आंसर दिए गए हैं और उनसे ऐसे प्रकट होता है कि कोई और अपराध उसके द्वारा किया गया है या किसी अन्य व्यक्ति द्वारा किया गया है, तो फिर वो उस अन्य अपराध में किसी अन्य जांच या विचारण में उन उत्तरों को जो है वो साक्ष्य के रूप में वो काम में ले सकता है। ऐसा ये फोर नंबर पॉइंट कहा गया है। यानी एक तो दो मुकदमे हैं, एक तो दूसरा मुकदमा है, एक ये जो हम ट्रायल कर रहे हैं ये मुकदमा है, तो इस मुकदमे में तो उसको झूठ बोलने की पूरी इजाजत दे दी गई है, लेकिन ये जो उत्तर वो यहाँ देगा वो दूसरे मुकदमे में उसकी बतौर एविडेंस काम में कोर्ट ले सकता है। ये ये जो फोर नंबर सेक्शन है ये कहता है। और पांचवा नंबर पॉइंट है ये 2008 से ये जो 5 नंबर का जो हमारा पॉइंट है, सब सेक्शन है, ये 2008 के CRPC अमेंडमेंट से जोड़ा गया है, तो ये नया जुड़ा हुआ है। और ये पांचवा नंबर जो सब सेक्शन है कहता है उन सुसंगत प्रश्नों को जिन्हें अभियुक्त से किया जाना है, यानी वे रेलिवेंट क्वेश्चन जिन जो कोर्ट उस अक्यूज से पूछेगा तैयार करने में न्यायालय अभियोजक तथा प्रतिपक्ष पक्ष के अधिवक्ता की मदद ले सकता है। यानी कोर्ट जो इस section 313 में जो क्वेश्चन कोर्ट बनाता है तो वो कोर्ट ही बनाता है, कोर्ट के जो पीठासीन अधिकारी हैं वो बनाते हैं। लेकिन अब ये नया अमेंडमेंट आ गया कि कई बार क्या होता है, प्रोसिक्यूशन ये चाहता है कि उनका ये क्वेश्चन छूट गया या अक्यूज्ड का कुछ और, उसके एडवोकेट का कुछ और सुझाव हो सकता है, तो यहाँ उनके द्वारा भी ये लिख दिया गया है कि उनसे भी कोर्ट सुझाव ले सकता है, तैयार कराने में मदद ले सकता है। तथा न्यायालय इस धारा के पर्याप्त अनुपालन के रूप में अभियुक्त द्वारा लिखित कथन के दाखिल करने की अनुमति दे सकता है। यानी कोर्ट में ये जो अक्यूज्ड है, जो क्वेश्चन है उनके आंसर के साथ साथ अगर कोई डॉक्यूमेंट पेश करना चाहता है तो वो भी पेश कर सकता है, और अगर अपना कोई रिटर्न जवाब देना चाहता है, यानी वो अपनी पूरी बात दो चार पन्नों में लिखकर कोर्ट के सामने इस स्टेटमेंट के तहत पेश कर सकता है। ये नया अमेंडमेंट जोड़ा गया है। आज तक क्या होता था, कोर्टें आपत्ति कर देती थी कि नहीं आप ये इस तरह का डॉक्यूमेंट पेश नहीं कर सकते, ये आप लिखित में ये जवाब नहीं पेश कर सकते, जो क्वेश्चन हम पूछ रहे हैं केवल आपको एक दो लाइन में ही इसका जवाब देना है। तो अब ये इसमें अमेंडमेंट कर दिया गया है कि अब वो अपना पूरा लिखित जवाब जो है इसके इसमें पेश कर सकते हैं। अब इस धारा की स्कोप एंड अप्लीकेबिलिटी पर हम बात करेंगे कि इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट के अलग-अलग जो डिसीजंस आए हैं उनमें क्या कहा गया है, इस धारा का एक्सटेंट किस लेवल तक बताया गया है, और अगर section 313 के जो अक्यूज्ड के स्टेटमेंट हैं वो अगर नहीं लिए तो क्या प्रभाव पूरी ट्रायल पर पड़ेगा, इन सब बातों के बारे में हम बात करेंगे। पहला जो हमारा केस है वो है Reena Hazarika versus state of Assam का केस है, 2018 supreme court online, supreme court 2281। ये जो केस है ये इसके कंसेप्ट को क्लियर कर रहा है कि ये जो section 313 है इसके बारे में चार पांच बिंदु इन्होंने निर्धारित किए। पहला इन्होंने कहा it confers a valuable right upon an accused to establish his innocence, यानी मुलजिम को उसकी निर्दोषिता साबित करने के लिए ये जो धारा है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण इम्पॉर्टेंट राइट जो है मुलजिम को कन्फर कर रही है, मुलजिम को दे रही है। तो बहुत ही उस इस धारा में जो राइट मुलजिम को मिल रहा है इससे वो अपनी इनोसेंस को साबित कर सकता है। दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा कि ये केवल मात्र एक स्टेट्यूटरी राइट नहीं है कि CRPC में section 313 के रूप में कह दिया कि ठीक है मुलजिम को प्रोसिक्यूशन एविडेंस की परिस्थितियां एक्सप्लेन करने का मौका मिलेगा। उन्होंने कहा ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है और इसकी अवहेलना किसी भी रूप में नहीं की जा सकती क्योंकि ये फेयर ट्रायल का हिस्सा है। तो ये इन्होंने बहुत बड़ी बात कही है कि इसको आर्टिकल 21 के तहत एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट ये बताया गया है। तो आप यहाँ ये देखिए कि हम कहते हैं कि जो CRPC है, एविडेंस है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशन का कहीं कोई लेना देना नहीं है। बहुत सारे लोगों को मैंने ये कहते सुना है कि जो ट्रायल कोर्ट्स हैं वो कभी कॉन्स्टिट्यूशन का उनसे क्या मतलब, कॉन्स्टिट्यूशन उनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, CRPC सीपीसी वो तो जस्ट ट्रायल करते हैं। लेकिन आप ये देखिए, आप जब हर धारा को बहुत डीपली पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हर धारा में कॉन्स्टिट्यूशन की बातें हैं, हर धारा में कॉन्स्टिट्यूशन के जो सिद्धांत हैं, जो डीपली रूटेड सिद्धांत हैं, वो हर एक धारा के बैक में कहीं ना कहीं समाये हुए हैं। कहीं वो विक्टिम को राइट देते हैं, कहीं वो मुलजिम को राइट देते हैं। तो इस तरह ये जो धारा 313 है, ये भी आर्टिकल 21 का फंडामेंटल जो राइट है मुलजिम का, फेयर ट्रायल का, उसका एक हिस्सा इस धारा को माना गया है। इस, इसमें धारा में जो राइट दिया गया है उसको माना गया है। उन्होंने कहा सब्सटेंटिव पीस ऑफ एविडेंस नहीं है। जो section 313 में मुलजिम अपने स्टेटमेंट देता है, हमने section 313 का जो सब क्लॉज है वो ये देखा कि उसमें ओथ नहीं होती है। तो उन्होंने कहा देखिए उन्होंने इस धारा में भी ये कहा गया है ओथ नहीं होती है, इसलिए ये सब्सटेंसिव पीस ऑफ एविडेंस नहीं है, यानी इसको एक एविडेंस की कैटेगरी में हम नहीं मान सकते। ठीक है, इन्होंने section 301, 313 के क्लॉज 1 और 4 को भी इसमें समाहित किया, उसकी व्याख्या की, और उन्होंने कहा कि कोर्ट ड्यूटी बाउंड है, यानी कोर्ट को ये जो इस स्टेज पर जो प्रोसिक्यूशन एविडेंस के बाद जब हम उसका एक्सप्लेनेशन लेते हैं 313 के रूप में, 313 के स्टेटमेंट के रूप में, तो उस वक्त प्रोसिक्यूशन एविडेंस खत्म होने के बाद में हम जो सबसेक्शन 1 के क्लोज बी के तहत जो बयान मुलजिम ले रहे हैं जिसमें शैल शब्द यूज हुआ है, वहां कोर्ट ड्यूटी बाउंड है, उसको वो अक्यूज्ड के स्टेटमेंट लेने ही लेने होंगे। पार्ट ऑफ ऑडी अल्ट्रम पार्टम, इन्होंने कहा कि ये सुनवाई के अधिकार का मेन हिस्सा है और इसीलिए इन्होंने फेयर ट्रायल या सुनवाई के अधिकार की बात करते हुए इस section 313 के पूरे कंसेप्ट को इस जो ये रीना हजारिका का केस है इसमें समझाया है। तो रीना हजारिका का केस बड़ा इम्पोर्टेंट केस एक तरह से हो गया है, क्योंकि इसमें इस धारा के पीछे की पूरी एनालॉजी और कंसेप्ट को बताया गया है। तो आप जब आप अपना एग्ज़ाम में कोई आंसर आपका आ जाए तो आप इस सेक्शन, इस जो ये केस है रीना हजारिका का, इसका रेफरेंस दे सकते हैं, क्योंकि एक आधे केस तो जो लेटेस्ट केस हैं वो आपको अपने क्वेश्चन में लिखने चाहिए। इससे आपका क्वेश्चन जो है वो एग्जामिनर के लिए बहुत अच्छा हो जाता है। आपकी जो पूरी जो बात है उसको आप कह सकते हो, उसको एक्सप्लेन कर सकते हो, क्योंकि वो आपके क्वेश्चन को बहुत ही एक कॉन्स्टिट्यूशनल से जोड़कर उस आंसर का एक कंसेप्ट जो है वो आप एग्जामिनर के सामने रख रहे हो। एक और इम्पोर्टेंट केस है हमारे पास Shamsul Haque versus state of Assam का। इस केस को हम, मैं बताऊं आपको, उससे पहले हम एक पॉइंट को यहाँ पहले मैं आपकी चर्चा करना चाहती हूँ कि अगर section 313 के बयान मुलजिम कोर्ट नहीं लेता है, जैसा कि section 313 का सब सेक्शन 1 का क्लोज बी, जहां शैल शब्द यूज हुआ है कि प्रोसिक्यूशन एविडेंस खत्म होने के बाद जो प्रोसिक्यूशन के गवाह और उसकी साक्ष्य की परिस्थितियां हैं वो अक्यूज्ड के सामने रखी जाएंगी और फिर अक्यूज्ड उसका एक्सप्लेनेशन कोर्ट के सामने करेगा। तो अगर वहां कोर्ट 313 के बयान नहीं लेता है, उसमें कोई गलती कर देता है या कहीं बयान अच्छी तरह से उन्होंने क्वेश्चन आंसर तरीके से नहीं लिखे या कोई परिस्थिति स्किप कर देता है, उसके बारे में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा, तो उसका इफेक्ट ट्रायल पर क्या आएगा? क्या ट्रायल विशिएट हो जाएगी? और इस पॉइंट से क्या ट्रायल विशिएट हो जाएगी? ये पॉइंट आपको अपील में भी एक पॉइंट, एक तर्क दे रहा है, एक क्वेश्चन ऑफ law दे रहा है, क्योंकि जब आप अपील ड्राफ्ट करेंगे तो आप जो लोअर कोर्ट है, जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है, उनकी कौन सी गलतियां गिनाएंगे। तो एक ये जो बड़ी गलती है, अगर आप ध्यान से कोर्ट का डिसीजन पढ़ेंगे, आप उस फाइल को पढ़ेंगे, तो आपको ये भी देखना चाहिए कि क्या क्वेश्चन, क्या 313 के बयान मुलजिम लेते समय कोर्ट ने हर परिस्थिति, हर सरकमटांसेज उस अक्यूज्ड के सामने एक्सप्लेन की है। क्या सारे गवाहों की जो एविडेंस है, ओरल एविडेंस, उसके बारे में क्वेश्चन पूछे हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। अभी और भी केसेस इस पॉइंट पर देखेंगे कि क्या ट्रायल विशिएट हो जाती है, क्योंकि ठीक है, उस जो कोर्ट जो जजमेंट दे रही है, जिसने ट्रायल किया है, वो कोर्ट तो अपना जजमेंट दे देती है, लेकिन जब अगर मुलजिम को कन्विक्ट कर दिया गया है उस कोर्ट के द्वारा और कुछ गलतियां इसमें छोड़ दी हैं, अगर धारा 313 के अक्यूज्ड के स्टेटमेंट लेते समय, बयान मुलजिम लेते समय, तो आप अपीलीय कोर्ट जो है, अपीलेट कोर्ट है, उसके सामने ये मुद्दा उठाएंगे।
और इसमें भी अपीलेट कोर्ट की भी स्टेज है, एक वन अपीलेट कोर्ट फिर दूसरी। अगर आपने सीधे ही मामले को सुप्रीम कोर्ट उठाया तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ये कह सकता है कि आपके तर्क को हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि आपने जो पहले की अपीलेट कोर्ट थी उनके सामने तो ये मुद्दा उठाया नहीं, सीधे आप सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट में उठा रहे हैं। तो अच्छा एडवोकेट बनने के लिए ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि यहाँ भी आपका एक क्वेश्चन ऑफ law बन रहा है अपील में उठाने के लिए। तो इस Shamsul Haque versus state of Assam 2019 का केस है। इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दो और केसेस पर रिलाई किया। इसमें ये शिवाजी साहब रो Bobde versus state of Maharashtra का केस है। इसकी जो साइटेशन है वो इसको शमसुल हक वाले केस में आपको मिल जाएगी, मुझे ध्यान नहीं रहा यहाँ लिखना। <clears throat> दूसरा केस है Ashraf Ali versus state of Bihar का। इन दोनों केसेस पर रिलाई किया और ये कहा कि ये जो सेक्शन है section 313, ये बहुत डीपली रूटेड है हमारे इस प्रोसीजरल law में। और जो पुरानी CRPC थी 1898 की, उसमें भी ये section 342 के रूप में रखा गया था। और अब 1973 की CRPC में ये धारा का धारा तो वैसे ही है, कंसेप्ट वैसा ही है, लेकिन धारा केवल इसकी नंबरिंग बदल गई है। पहले 342 थी, 340 थी, 42 थी और अब ये 1313 हो गई है, 313 हो गई है। तो इसमें इन्होंने ये कहा कि अगर 313 के बयान मुलजिम कोर्ट ने नहीं लिए हैं तो ट्रायल विशिएट हो सकती है, ट्रायल विशिएट हो जाएगी, लेकिन दो कंडीशन कोर्ट को देखनी पड़ेंगी। क्या कंडीशन है कि क्या अक्यूज्ड के साथ कोई प्रेजुडिस कोज हुआ है, ये जो स्टेटमेंट है ये कोर्ट ने नहीं लिए या डिफेक्टिव वे में लिए, तो ट्रायल, तो कोर्ट जो अपीलेट कोर्ट है वो ये देखेगा कि क्या प्रेजुडिस अक्यूज्ड को कोज हुआ है, और दूसरा क्या इसमें कोई मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है, क्या न्याय का हनन हुआ है। तो ये दोनों प्रश्नों पर कोर्ट इस बिंदु को तोलेगा। और अगर कोर्ट को लगता है कि मुलजिम प्रेजुडिस कोज हुआ है मुलजिम को, यहाँ प्रेजुडिस कोज होने से क्या मतलब है? प्रेजुडिस कोज होने से मतलब है कि क्या मुलजिम का किसी राइट का हनन हुआ है, ठीक है। तो दोनों पॉइंट देखेगा, क्या उसके राइट का हनन हुआ है या उसको मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है। अगर ये दोनों बिंदु कोर्ट उस पर परख लेता है तो फिर ट्रायल विशिएट हो सकती है। इप्सो फैक्टो ट्रायल विशिएट नहीं होगी, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा। ट्रायल तो विशिएट हो सकती है लेकिन इप्सो फैक्टो नहीं होगी, अपने आप से नहीं होगी। ये कंडीशन है ट्रायल विशिएट होने के लिए। ये दोनों अगर वहां उपस्थित है, प्रेजुडिस और मिसकैरेज ऑफ जस्टिस, तो फिर ट्रायल विशिएट हो सकती है। अभी हम एक और जजमेंट देखेंगे जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि जो अपीलेट कोर्ट है अगर कोई मुलजिम ये तर्क उठाता है कि उसके 313 के बयानों में कोई परिस्थिति उसके सामने एक्सप्लेन नहीं की गई, तो फिर अपीलेट कोर्ट भी कोई क्वेश्चन बनाकर उस परिस्थिति पर उसका आंसर ले सकता है। ऐसी भी पावर अपीलेट कोर्ट को है। तो यहाँ ये शमसुल हक का जो जजमेंट है ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, हमारे पास चर्चा के लिए तीन चार केस और हैं। स्टेट दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन वर्सेस धर्मपाल का केस है, A I R 2001 supreme court का, इस ये भी माननीय सुप्रीम कोर्ट का केस है। Gyanchand versus state of Haryana का केस है। इस Gyanchand versus state of Haryana का ये जो केस है, इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा, इसमें क्या हुआ कि ये जो 313 की कंप्लायंस के बारे में क्वेश्चन था, ये पहली बार माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने ही उठाया गया और जो मुलजिम के एडवोकेट थे उन्होंने कहा कि इसमें section 313 CrpC की कंप्लायंस नहीं हुई है, लिहाजा ये ट्रायल विशिएट हो गई और मुलजिम को एक्विट किया जाए। तो उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने क्या हेल्ड किया कि तर्क पहले नहीं उठाया। उन्होंने कहा कि जो फर्स्ट अपीलेट कोर्ट थी उसमें ये तर्क आपने नहीं उठाया, पहली बार ही सुप्रीम कोर्ट के सामने उठाया है, तो इस तरह आप ये क्वेश्चन नहीं उठा सकते। फिर उन्होंने ये कहा कि अक्यूज्ड को क्या प्रेजुडिस हुआ, रिकॉर्ड पर कोई मटेरियल नहीं है। यानी ये जो हम बार बार कह रहे हैं कि ट्रायल विशिएट तभी होगी जब अक्यूज्ड को कोई प्रेजुडिस कॉज हो जाएगा या कोई बहुत ही न्याय की हत्या हो गई हो, मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हो गया हो, तो उन्होंने कहा ऐसा कोई रिकॉर्ड पर मटेरियल नहीं है। ये जो तर्क उठाया गया है इसके समर्थन में पत्रावली पर ऐसी कोई बात नहीं है कि इस ये जो ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो इससे कोई मुलजिम को कोई प्रेजुडिस कॉज हो गया हो या उसके साथ न्याय नहीं हुआ हो। और फिर उन्होंने उन्होंने कहा कि इस तरह ट्रायल विशिएट नहीं हुई और फिर उन्होंने वो अपील जो है खारिज कर दी। तो ये पॉइंट उन्होंने कहा। तो इस ये जो अगला हमारे पास ये केस है Shobhit Chamar versus state of Bihar का, A I R 1998 supreme court, ये भी माननीय सुप्रीम कोर्ट का केस है। इसमें भी यही बात हुई कि ये जो एग्जामिनेशन है 313 का, ये तब तक हम ये नहीं कह सकते प्रिजुडिस कॉज होना जब तक कि बिल्कुल परवर्स रूप में एग्जामिनेशन उसका ना हुआ हो। ठीक है, Narsingh versus state of Haryana A I R 2015 supreme court, ये भी माननीय सुप्रीम कोर्ट का केस है। इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये एक क्योरेबल इरेगुलरिटी है, यानी ऐसी अनियमितता है जो ठीक की जा सकती है। यानी अपील में अगर इस धारा 313 के बयानों के आधार पर कोई तर्क, कोई क्वेश्चन ऑफ law उठाया जाता है तो कोर्ट क्या-क्या कर सकती है। एक तो वो मुलजिम को एक्विट कर सकती है, अगर कोर्ट को लगता है कि इसमें ट्रायल विशिएट हो गई तो कोर्ट को मुलजिम को एक्विट कर सकती है। एक कोर्ट ये कर सकती है कि इसमें केस को रिमांड बैक कर सकती है, वापस वापस भेज सकती है, और जो ट्रायल कोर्ट है उसको ये कह सकती है कि आप धारा 313 CrpC के बयान मुलजिम वापस से लीजिए।
एक ये कर सकती है कि जो अपीलेट कोर्ट है वो खुद भी धारा 313 के बयान मुलजिम उस परिस्थिति के बारे में ले सकती है जिसके बारे में अक्यूज्ड ये कह रहा है कि ये क्वेश्चन उससे नहीं पूछा गया, इस परिस्थिति के बारे में नहीं पूछा गया। ये जो शिवाजी साहब रो वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र वाला केस है, जो शमसुल हक वाले केस में इसका रेफरेंस आया था, इसका साइटेशन ए आई आर 1973 है। इसी केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये कोर्ट की ड्यूटी है कि वो हर परिस्थिति के बारे में क्वेश्चन पूछे, लेकिन अगर कोई परिस्थिति रह गई है तो अपीलेट कोर्ट स्वयं भी उस परिस्थिति के बारे में सवाल पूछ सकती है। अच्छा, ये परिस्थिति आती कैसे है ऐसे कि कोई सवाल छूट जाए कोर्ट से? एक्चुअली होता क्या है कि कोर्ट के पास ज़्यादातर मामलों में ये देखा गया है कि जैसे कोर्ट के पास एफएसएल रिपोर्ट आई, कोई डीएनए रिपोर्ट आई है, या फिर बैलिस्टिक एक्सपर्ट की रिपोर्ट आई है, ये जो बैलिस्टिक एक्सपर्ट होते हैं, या कोई कोर्ट के सामने कोई डायटम टेस्ट हुआ है उसकी रिपोर्ट है, तो इस तरह के ये जो साइंटिफिक एविडेंस कोर्ट के पास आती है, अक्सर ये देखा गया है कि इनके बारे में ये जो आईओ है या डॉक्टर है या जो एफएसएल के एक्सपर्ट्स हैं वो एविडेंस करवा जाते हैं, लेकिन कोर्ट इन ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनके बारे में अलग से कोई सवाल बनाकर कोर्ट नहीं पूछता है। अक्सर ये गलती हो जाती है। तो वहाँ ये सवाल उठता है कि इस डॉक्यूमेंट के बारे में सवाल नहीं पूछा, इस परिस्थिति के बारे में सवाल नहीं पूछा। कई बार नक्शे मौके में भी ऐसी परिस्थितियां होती हैं, कई बार जो हथियार बरामदगी है उनकी फर्दों में ऐसी परिस्थितियां होती हैं, कई बार मतलब केसेस के उदाहरण अभी मुझे याद नहीं आ रहे, बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां होती हैं जिनके बारे में खासतौर से जो मर्डर वाले केस हैं 302 में, और उनमें भी वो मर्डर केस जो सर्कमटेंशियल एविडेंस पर डिपेंड होते हैं, जिनमें कोई आई विटनेस नहीं होता, वहाँ जो पंचशील थ्योरी है, जो पंचशील का सिद्धांत है जिसके आधार पर ये सर्कमटेंशियल एविडेंस के मुकदमे डिसाइड होते हैं, जिसमें चैन टू चैन उसमें जोड़नी पड़ती है, कड़ी से कड़ी एविडेंस की जोड़नी पड़ती है, हर परिस्थिति का मिलान करना पड़ता है, तो वहाँ कोई ना कोई परिस्थिति अगर ध्यान ना दो तो छूट सकती है। तो इसलिए वहाँ इस तरह के सवाल फिर ये अपीलेट कोर्ट के ध्यान में लाए जाते हैं, अपील में इस तरह के तर्क उठाए जाते हैं कि कोर्ट ने धारा 313 के बयान मुलजिम नहीं लिए। तो जो ग्रीवियस ऑफेंसेस हैं उनमें कोर्ट्स को खास ध्यान रखना चाहिए धारा 313 CRPC के बयान मुलजिम लेते समय कि हर एक डॉक्यूमेंट को कोर्ट खंगाले, हर जो एविडेंस है, जो गवाहों की एविडेंस है वो तो कोर्ट ले लेता है, लेकिन उसमें भी ये जो कई सारे केसेस हमने इसमें पढ़े हैं कि वो ये कहते हैं कि जो गवाहों के ओरल एविडेंस है उसमें भी ऐसा नहीं है कि जैसे छह पन्ने का बयान है तो पूरा का पूरा एक ही सवाल में लिख दिया और उसके बयान मुलजिम ले लो। उनको कोर्ट का ये कहना है कि ये जो सेक्शन तेरह, तीन सौ तेरह का जो ये राइट है मुलजिम का, ये कोई फॉर्मेलिटी नहीं है, कोर्ट कोई फॉर्मेलिटी नहीं कर रहा है, ये उसका एक वैल्यूएबल राइट है और कोर्ट को इस वैल्यूएबल राइट की रक्षा करने के लिए हर एक फैक्ट बिल्कुल एक्सप्रेस तरीके से, बिल्कुल स्पष्ट तरीके से मुलजिम के सामने रखना होगा और मुलजिम को ये बताना पड़ेगा कि इस फैक्ट्स के बारे में आपको क्या कहना है। तो जहां बड़े-बड़े लोग किसी ग्रीवियस ऑफेंसेस में रिलेटेड रहते हैं, इन्वॉल्व रहते हैं, वहां कोर्ट को बहुत कॉशियस तरीके से काम करना चाहिए और एक-एक परिस्थिति, एक-एक एविडेंस पर छोटे-छोटे क्वेश्चन बनाकर उस अक्यूज्ड के सामने रखना चाहिए। क्योंकि ट्रायल में कोर्ट कितनी मेहनत कर रहा है, जो प्रोसिक्यूशन मेहनत कर रहा है, ट्रायल कोर्ट मेहनत कर रही है, आपका छोटी, छोटा सा जो पॉइंट है, आपकी छोटी सी गलती उस पूरे केस को साफ कर सकती है। अपील कोर्ट में जाएगा, केस उड़ जाएगा, कहीं सस्टेन ही नहीं करेगा। तो इसलिए जितनी मेहनत आप ट्रायल में कर रहे हो उतनी ही मेहनत आपको इस 313 के एग्जामिनेशन में भी करनी पड़ेगी, तब जाकर वो केस जो है आगे तक सक्सेसफुल रह पाएगा। इसलिए यहाँ इस वैल्यूएबल राइट की यहाँ हमको रक्षा करनी है ताकि अपील में मुलजिम कोई फायदा ना उठा सके, अगर वास्तव में वो दोषी है तो। अभी हम एक केस की ऐसे भी चर्चा करेंगे, बताऊंगी अभी वो केस। तो अगर दोषी वास्तव में मुलजिम है तो फिर उस, उसकी ट्रायल जो है कोर्ट को बहुत सीरियस तरीके से करनी चाहिए और हर पॉइंट पर, हर कदम पर कोर्ट को सावधानी बरतनी चाहिए। तो ये विशिएट करने के बारे में ये इसमें खास पॉइंट थे कि हम किस तरह अपीलेट में, अपीलेट कोर्ट में वो तर्क उठा सकते हैं और हमको किस तरह क्वेश्चन पूछने चाहिए ताकि मुलजिम को किसी भी रूप में कोई प्रेजुडिस कोज नहीं हो। ट्रायल विशिएट करने का तभी मुलजिम तर्क उठा सकता है ट्रायल विशिएट होने का इस एग्जामिनेशन के आधार पर, जब वो दो पॉइंट कोर्ट के सामने साबित करे। और ये पॉइंट कौन साबित करेगा कि मुलजिम को प्रेजुडिस कोज हुआ है या मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है। इन डिसीजंस के आधार पर यह कहा गया है कि ये तथ्य भी अक्यूज्ड को ही साबित करना है अपील में, वो ही बताएगा कि उसको मिसकैरेज हुआ है, उसको प्रेजुडिस कोज हुआ है। ये साबित करना प्रोसिक्यूशन की प्रोसिक्यूशन पर भार नहीं है, ये ओनस मुलजिम पर है कि वो साबित करे। अगर वो साबित कर देता है तो फिर वो एक्विटल हो सकता है। तो ये हमारे इन केसेस के पॉइंट। हमारे पास एक और केस है Sukhjeet Singh versus state of Punjab का, ग्यारह नौ दो हज़ार चौदह का केस है, क्रिमिनल अपील दो सौ तिरसठ दो हज़ार तेरह, यानी टू सिक्स थ्री ऑब्लिक दो हज़ार तेरह। ये, ये केस बड़ा मज़ेदार केस है, इसको ध्यान से आप सुनना इस केस को। लास्ट सीन थ्योरी के आधार पर सेक्शन 364 आईपीसी का एक मुकदमा था कि एक लड़की का एबडक्शन कर लिया गया। लड़की की जो माँ थी उसने ये मुकदमा दर्ज कराया था और ये जो सुखजीत सिंह था, लड़की की माँ का ये कहना था कि उसकी लड़की से ये सुखजीत सिंह ने शादी की थी और ये पंजाब में ही एक किराए के कमरे में रहते थे। लड़की कहती थी कि ये पति उसको बहुत तंग और परेशान करता रहता है। और फिर एक दिन उसकी माँ मिलने गई तो उसके जो मकान मालिक थे उन्होंने बताया कि वो लड़की को सुखजीत सिंह ले, ले गया है और कोई सूचना नहीं है उनके पास। इस तरह इस कहानी के फैक्ट्स शुरू हुए। तो लड़की की लड़की जो है उसकी माँ को जब नहीं मिली और ये सुखजीत सिंह उसके साथ क्रूरता करता था, तो लड़की की माँ ने सेक्शन 364 आईपीसी में मुकदमा दर्ज कराया कि ये सुखजीत सिंह जो है ये उसकी लड़की को अबडक्ट करके ले गया है। ठीक है, मुकदमा दर्ज हो गया और मुकदमा दर्ज होने के बाद में इसमें कन्विक्शन भी हो गया। मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। अब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने, अब इसमें हुआ क्या कि वो जो लड़की थी वो जेल में पाई गई, यानी उसका कोई मर्डर वगैरह नहीं हुआ अबडक्शन होने के बाद, वो जेल में पाई गई। और जो ये सुखजीत सिंह था, ये इसका ये कहना था कि मैंने इस लड़की से कोई शादी नहीं की है और इसका तो कोई पति और है और कई सारी बातें। इसमें मेन शादी ही जो है वो डिस्प्यूट हो गई। मुलजिम ने कहा मैंने शादी नहीं की और लड़की की माँ कहती थी कि यही इसका पति है। तो मेन जो है वो शादी का ही इशू इसमें चलता रहा कि कौन किसका पति है। और जो एबडक्शन का जो पॉइंट था, जिस जहां से मुकदमा शुरू हुआ था, उस पर किसी ने कोई ना तो ढंग से एविडेंस दी और ना ही जो है इसमें उस धारा 313 पर सवाल पूछे गए एबडक्शन के बारे में, और फिर भी कन्विक्शन हो गया। तो कन्विक्शन हो गया और माननीय सुप्रीम कोर्ट तक मामला पहुंचा। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इसमें इन कमियों को उजागर किया कि धारा 313 CRPC के तहत जो क्वेश्चन अबडक्शन के बारे में इस मुलजिम से पूछने चाहिए थे वो नहीं पूछे गए, और लड़की जे लड़की जेल से बरामद हुई धारा 302 आईपीसी के किसी मुकदमे में, वो जेल के अंदर बंद थी और उसके वारंट वगैरह लाकर और मुलजिम की तरफ से ये डॉक्यूमेंट परीक्षित कराए कोर्ट में, उनको एग्जिबिट भी कराया, इसके बावजूद ट्रायल कोर्ट ने नहीं माना इन सारी चीजों को और अबडक्शन के आधार पर सजा दी। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इसमें उस अक्यूज्ड को एक्विटल किया। उन्होंने कहा कि जो इंक्रिम-, इंक्रिमिनेटिंग जो एविडेंस थी अबडक्शन के बारे में वो मुलजिम को बताई ही नहीं गई। और बहुत मज़ेदार केस है कि लड़की जेल में है और उसको अबडक्शन के आधार पर ये जो है सजा हो रही है। इसमें लास्ट सीन थ्योरी को कोर्ट ने सजा देते समय काम में लिया कि जब लड़की घर से गायब हुई तो अंतिम बार वो इस सुख, सुखजीत सिंह के साथ देखी गई थी। लेकिन मुझे तो ये केस बड़ा अजीब लगा। फिर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इस में इसको एक्विटल किया। तो आप ये देखिए कि कई बार कैसी कैसी परिस्थितियां जो है कोर्ट के अंदर बनती हैं। तो उन्होंने क्या हेल्ड किया, मेन इसमें धारा 313 पर भी एक अपील में ये क्वेश्चन उठाया गया था कि जो भी इंक्रिमिनेटिंग साक्ष्य थी, जो एबडक्शन की मेन साक्ष्य उस मुलजिम के खिलाफ आनी चाहिए थी, वो उसके सामने नहीं रखी गई। एक और केस हमारे पास है अजय सिंह का। ये जो अजय सिंह का केस है, Ajay Singh versus state of Maharashtra, इसमें जनरली शब्द की व्याख्या की गई। जो जनरली शब्द है इस धारा में प्रयोग हुआ है, अगर आप देखेंगे तो इसमें आप उसको अंडरलाइन भी कर लीजिए। जनरली शब्द का क्या मतलब है, तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जनरली शब्द का यहाँ मतलब है कि जब हम क्वेश्चन पूछेंगे तो जो पूरा जो केस है, हॉल केस, उसके पूरे जनरल उसको पूरे जनरल उसको मानकर हम उसके बारे में सवाल पूछेंगे। तो यहाँ जनरली से आ, मतलब ये है। ये दहल सिंह का जो केस है, Dahal Singh versus state of Himachal Pradesh A I R 2010 का है, ये भी माननीय सुप्रीम कोर्ट का केस है। इसमें इस धारा में कि आप शब्द देखेंगे, अगर आपने बेयर एक्ट साथ में ले रखा है पर्सनली, व्यक्तिगत रूप से कोर्ट उसका एग्जामिनेशन करेगा, तो यहाँ व्यक्तिगत रूप से पर्सनली शब्द की व्याख्या की गई है कि इस बात से क्या मतलब है। इस बात से इसका मतलब ये है कि जब प्रोसिक्यूशन एविडेंस हो रही है तो तो जो अक्यूज्ड है उसके एडवोकेट क्रॉस एग्जामिनेशन करते हैं प्रोसिक्यूशन के गवाहों से। तो कोर्ट का ये कहना है कि प्रोसिक्यूशन गवाहों से जब उसकी जिरह हो रही है तो एडवोकेट उसकी जिरह कर रहे हैं, वहां अक्यूज्ड जो है पर्सनली कोर्ट से रूबरू नहीं हो रहा है, उसके एडवोकेट ही हो रहे हैं। तो एडवोकेट उसकी जिरह कर रहे हैं, क्रॉस एग्जामिनेशन का अक्यूज्ड को राइट मिल रहा है, इसके बावजूद एक्स्ट्रा रूप में ये जो अक्यूज्ड है ये कोर्ट के सामने लाया जाएगा। और बाकायदा ये जो धारा 313 की जो पावर है ये कोर्ट और मुलजिम को आमने सामने होने का मौका देती है। मुलजिम कोर्ट के सामने खड़ा होगा बिल्कुल पर्सनली और फिर कोर्ट उससे सवाल कर रहा है। तो ये पर्सनली शब्द की उन्होंने व्याख्या की। उन्होंने ये भी कहा कि जो मुलजिम के एडवोकेट हैं वो उसके सवालों का जवाब नहीं दे पाएंगे। कई बार कोर्ट में ये स्थिति देखने को मिलती है कि जब धारा 313 का परीक्षण होता है तो एडवोकेट जवाब देने की कोशिश करते हैं। तो इस इन कई सारे केसेस में ये बात होल्ड की गई कि एडवोकेट नहीं जवाब देंगे बल्कि पर्सनली अक्यूज्ड ही कोर्ट को जवाब देगा। ठीक है, तो ये बात यहाँ इसमें कही गई। उनका ये भी कहना था कि ये जो इस अजय सिंह के केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो क्वेश्चंस की फ्रेमिंग है ये कोर्ट बड़े ध्यान से करेगा, क्योंकि क्वेश्चंस की फ्रेमिंग इस रूप में होनी चाहिए कि मुलजिम को पता लग सके कि उसको एक्सप्लेन क्या करना है, तभी तो वो उत्तर दे पाएगा। अगर वो कोर्ट के क्वेश्चन को ही नहीं समझ पा रहा है तो फिर वो उत्तर भी नहीं दे पाएगा। स्टेट ऑफ यूपी का एक और, और केस है, state of UP versus Mohammad Ikram, AIR 2011 supreme court 2296 का ये केस है। इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो मे शब्द है धारा 313 के सब सब सेक्शन 1 का जो 1 नंबर क्लॉज है ए नंबर, उसमें मे शब्द यूज हुआ है, तो वहां मे शब्द का मतलब है ये कोर्ट की पावर डिस्क्रिशनरी पावर है। इस मे शब्द की उन्होंने व्याख्या की इस मोहम्मद इकराम के केस में, और उन्होंने ये कहा कि ये जो दूसरा पार्ट है जिसमें शैल शब्द यूज हुआ है, इसका मतलब है ये कोर्ट की मैंडेटरी पावर है, ये कोर्ट ड्यूटी बाउंड है, क्योंकि ये मैंडेटरी है कि कोर्ट उसका परीक्षण करेगा। ठीक है, तो ये बातें इन कही गई। हमारे पास एक और केस है, Tara Singh versus state of state, ये 1951 का केस है, AIR 1951 supreme court 44, supreme court का ही एक केस है। और इसमें इस धारा के ऑब्जेक्ट को इन्होंने डील किया, कहा कि ये फेयर ट्रायल का हिस्सा है और मुलजिम को प्रॉपर अपॉर्चुनिटी ऑफ एक्सप्लेनेशन इसमें मिलना चाहिए। जब कोर्ट उसके बयान ले रहा है धारा 313 में उसका परीक्षण कर रहा है, तो मुलजिम को प्रॉपर अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए कि सारी सरकमटेंसेज उस मुलजिम के सामने आए, अक्यूज्ड के सामने आए और वो इन बातों का जवाब दे सके। तो आप ये देखिए कि इन जब केसेस को हम 1951 से पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि ये एक सेटल्ड पोजीशन लगभग इस मामले में रही है कि माननीय कोर्ट्स का ये कहना है कि कोर्ट की ये जो शक्ति है ये मुलजिम को फेयर ट्रायल का राइट देती है और कोर्ट ड्यूटी बाउंड है मुलजिम का एग्जामिनेशन करने के लिए। पहले पार्ट में उसकी पावर डिस्क्रिशनरी है, डिस्क्रिशनरी होने के बावजूद वो कभी भी कोई भी सवाल पूछ सकता है। मुलजिम या उसके जो प्रतिनिधि हैं वो इस बारे में तर्क नहीं उठा सकते कि कोर्ट ने ये सवाल क्यों पूछा। धारा 313 में ये शक्ति दी हुई है और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इसको बहुत बार एक्सप्लेन भी कर दिया है।
तो इस तरह ये शक्ति दी हुई है। अब हम इसका ये एक जो प्रोविजो था, ये अभी हमने पढ़ा कि समन केसेस में कोर्ट जो है उसको डिस्पेंस विद कर सकता है उसका बयान मुलजिम लेना, यानी उसको टाल सकता है, गिव अप कर सकता है, कोई जरूरी नहीं है, ऐसा इन्होंने कहा। तो ये इसमें ये जो बसवराज, बसवराज पाटिल वर्सेस स्टेट का एक केस है हमारे पास, ए I R 2000 सुप्रीम कोर्ट 3219, इस केस में ये एक्सप्लेन किया गया कि क्या कोई वारंट केस है तो क्या उसमें भी कोर्ट, अ, बयान मुलजिम को डिस्पेंस विद कर सकता है, क्या कोई कोई ऐसी परिस्थिति बनती है कि कोर्ट उसका बयान मुलजिम नहीं ले वारंट केस में। इस केस में एक महिला ने अपने पति के विरुद्ध मुकदमा दर्ज कराया था, उसका पति अमेरिका में रह रहा था। तो महिला ने जब पति के विरुद्ध four nine four nine eight A का मुकदमा दर्ज करवाया और पत्रावली बयान मुलजिम की स्टेज पर पहुंची तो पति के वकील साहब ने ये एप्लीकेशन लगाई कि चूंकि मेरा मुलजिम अमेरिका में रहता है इसलिए वो बयान मुलजिम देने के लिए कोर्ट में इंडिया नहीं आ सकता, और अगर वो कोर्ट में यहाँ आता है तो उसको बहुत ज्यादा खर्चा करना पड़ेगा, ये उसने एप्लीकेशन लगाई। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट में कोर्ट ने इस केस में ये जब मामला पहुंचा, क्योंकि जाहिर सी बात है कि नीचे की ट्रायल कोर्ट ने इसको खारिज किया एप्लीकेशन को, तो ऊपर ये सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जनरली तो धारा 313 के स्टेटमेंट मैंडेटरी हैं, यानी जब प्रोसिक्यूशन एविडेंस खत्म हो जाती है तो धारा 313 के जो स्टेटमेंट हैं वारंट केस में वो लेने मैंडेटरी हैं और इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि कई बार कोई एक्सेप्शनल केस अगर कोर्ट के सामने आता है तो फिर कोर्ट उसको पर्सनल अपीयरेंस से मुक्त कर सकता है, लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें हैं। कैसे कि पहला कि वो एडवोकेट के थ्रू एक एप्लीकेशन कोर्ट के अंदर लगाएगा, क्योंकि पर्सनल अपीयरेंस बयान मुलजिम के लिए वो उसको डिस्पेंस विद कर रहा है, कोर्ट में उसकी हाजिरी माफी को एक्सेप्ट कर रहा है कि ठीक है अगर मुलजिम नहीं आ सकता किसी एक्सेप्शनल केसेस में तो ऐसा किया जा सकता है, लेकिन एक निर्धारित प्रोसीजर को अडॉप्ट करना पड़ेगा। क्या है वो निर्धारित प्रोसीजर? कि मुलजिम जो है वो अपने एडवोकेट के थ्रू एक एप्लीकेशन कोर्ट में लगवाएगा और उसमें वो उन सारी बातों को लिखेगा जो उसकी हार्डशिप्स हैं, जो उसकी कठिनाइयां हैं, या फिर वो बिना ज्यादा खर्चे के कोर्ट में नहीं आ सकता। तो दो पॉइंट माननीय न्यायालय ने इसमें दिए, या तो हार्डशिप का पॉइंट और या फिर लार्जर एक्सपेंस का। इन दो कारणों पर ही उसकी जो पर्सनल अपीयरेंस है वो कोर्ट में डिस्पेंस विद की जा सकती है बयान मुलजिम के समय। और फिर वहां जो जो एडवोकेट है उसकी एप्लीकेशन लगाएगा। इसके बाद एक मुलजिम जो है अपना एफिडेविट भी कोर्ट में पेश कराएगा और इन एप्लीकेशन और एफिडेविट में ये बातें लिखी जाएंगी कि किस कारण से वो कोर्ट में हाजिर नहीं हो सकता है बयान मुलजिम देने के लिए। एक और इस एफिडेविट में इसको एक और चीज लिखनी पड़ेगी कि वो अगर कोर्ट उसके बयान मुलजिम बिना उसकी उसकी पर्सनल अपीयरेंस के, उसके एडवोकेट के थ्रू अगर लेता है तो वो किसी भी स्टेज पर इसका ऑब्जेक्शन नहीं करेगा और किसी भी स्टेज पर राइट क्लेम नहीं करेगा कि कोर्ट के द्वारा उसके राइट का हनन किया गया है। तो वो स्वेच्छा से इस बात का परित्याग कर रहा है कि उसके बयान मुलजिम उसके एडवोकेट के जरिए ले लिए जाएं, क्योंकि वो पर्सनली कोर्ट में हाजिर नहीं हो सकता। इसके बाद क्वेश्चन जो कोर्ट जो है वो क्वेश्चनियर जो है वो उसके एडवोकेट को देगा। जो भी प्रश्नावली जो क्वेश्चनियर उन्होंने तैयार किया है कोर्ट ने, किस किस क्वेश्चन पर कैसे कैसे मुलजिम का एक्सप्लेनेशन लेना है, इसकी कॉपी वो जो है एडवोकेट को दे देगा और एडवोकेट अपने क्लाइंट को फर्निश करेगा और उसका क्लाइंट जो है वो किसी भी तरह से उसको उसमें अपने जो भी आंसर हैं वो उसको लिख कर देगा और फिर एडवोकेट जो है वो कोर्ट में जमा करा देगा। तो इसके लिए बाकायदा क्वेश्चनेयर देने के बाद एक डेट फिक्स कर दी जाएगी और फिर अगली डेट पर वो क्वेश्चनेयर आंसर्स आंसर्स के साथ कोर्ट में जमा हो जाएगा। तो ये जो है ना कुछ प्रोसीजर इसमें वारंट केस में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बताया, लेकिन ये बहुत ही एक्सेप्शनल केसेज में है। कई बार जनरली कोर्ट में हम देखते हैं मुलजिम बहुत बिल्कुल पैरालाइज स्थिति में है या कोई ऐसी उसको गंभीर बीमारी ने घेर रखा है कि वो कोर्ट में आ नहीं सकता, बल्कि वो बिस्तर से ही नहीं उठ सकता। फिर वो बेचारे उसके जो परिजन हैं, एडवोकेट्स हैं, वो जीप वगैरह में डालकर उनको कोर्ट के गेट तक लाते हैं। और कई बार ऐसी भी सिचुएशन आई है कि कोर्ट के जो पीठासीन अधिकारी हैं वो अपने अपने स्टाफ के थ्रू उसको किसी न किसी तरीके से कोर्ट के अंदर तक बुलवाते हैं और फिर उनके बड़ी मुश्किल से बयान मुलजिम लिए जाते हैं। तो कई बार वास्तव में लोगों के साथ बड़ी हार्डशिप सी महसूस होती है। तो संभव है कि ये बसवराज पाटिल का जो केस है ये ऐसे लोगों को कुछ हेल्प कर पाए। तो ये इस पूरे वीडियो में हमने section 313 के अलग-अलग एस्पेक्ट्स हमने देखे और हमने इसकी अपील की स्थिति को भी देखा कि अपील में भी ऐसे तर्क उठाए जा सकते हैं, ट्रायल के विशिएट होने को भी देखा और ये भी देखा कि ये एक क्योरेबल डिफेक्ट है, क्योरेबल इरेगुलरिटी है, ठीक हो सकता है, कोर्ट चाहे तो इसको रिमांड कर सकती है या अपीलेट कोर्ट जो है इसमें एक्स्ट्रा क्वेश्चन बना सकती है। और कोर्ट्स ने अपने कई जजमेंट में ये भी कहा है कि कोर्ट जब रिमांड बैक कर रही है किसी केस को तो कई बार जो अक्यूज्ड है उनकी तरफ से ये तर्क आता है कि हमको एक्विटल करिए, रिमांड बैक केस को मत करिए, क्योंकि रिमांड बैक करने का मतलब ये है कि आप उसमें प्रोसिक्यूशन का लेकुना फिलअप कर रहे हैं, यानी कोर्ट इसमें मुलजिम प्रोसिक्यूशन को एक राइट दे रहा है कि वापस से 313 के बयान ले लीजिए और 313 के वापस इस डिफेक्ट को क्योर करके और अपील में फाइल को भेज दीजिए। तो ये तो एक तरह से लेकुना को फिलअप करना हो गया। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये ऐसा नहीं है, ये कोई लेकुना फिलअप करना नहीं है और ये क्योरेबल डिफेक्ट है, उसको किया जा सकता है। अगर कोर्ट कोर्ट को लगता है कि मुलजिम को कोई प्रेजुडिस कॉज नहीं हुआ है तो वो ज़रूरी नहीं है कि उस कन्विक्शन का वो उसको एक्विटल में बदले। तो ये आज के इस वीडियो में हमने इस section 313 के स्कोप और एप्लीकेबिलिटी को समझा और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thank you.